हाई फ्रेंड्स वेलकम बैक टू मैं चेनल व्यूटियास रेश्मी और मैं हूँ रेश्मी तो आज मैं आपके साथ एक न्यू लॉंच प्रोडक्ट का रिव्यू एंड डेमो शेयर करने वाली हूँ इस प्रोडक्ट का नाम है लेख में ब्लाश अंड गलो जेल स्क्राब ये औरेंज वालनट वैरियंट में है ये स्क्राब औरेंज कालर की ट्यूब पैकेजिंग में आता है और फ्लिप टॉप कैप है पैकेजिंग के उपर शुगारी एफेक्ट दिया हुआ है एंड ये मेड इन इंडिया प्रोडक्ट है इस स्क्राब का प्राइस है 125 रुपीज शेल फ्लाइफ है 2 यार्स अंड मुझे मिला है 50 ग्राम का प्रोडक्ट अंड इस त्यूब के बैक साइड में इसके बारे में लिख्खा है गेट दा एक्स्फोलिएटिंग पावर ओफ श्क्राब यहां पे फुल इंडियेंट्स लिस्ट मेंशन्द है आप चाहो तो पॉस करके पर सकते है अंड दोस्तों यह प्रोडक्ट आइस पे नहीं जना चाहिए क्यूंके हमारे आई एरिया के स्किन डेलिकेट होते है एंड यह है प्रोडक्ट का टेक्स्चर जेल बेस्ट फॉर्म्यूला है आप देख सकते हैं ओरेंज जेल के अंदर वालनट शेल का माइल्ड पार्टिकल से अब इसको फेस पे अपलाई करके दिखाती हूँ सबसे पहले फेस एंड नेक को माइल्ड वार्म वाटर से धोले इससे आपके पोर्स ओपेन हो जाएगा उसके बाद इस जेल को हलके हातों से अपने फेस पे सर्क्यूलर मोशन में मासाज करें 5-7 मिनिट तक मासाज करते वक्त नोज, फोरहेट और चीन एरिया पे ध्यान दे क्यूंकि वहाँ पे ज्यादा ब्लैक हेट्स और वाइट्स होते हैं उसके बाद ठंडे पानी से फेस को वाश करना है और दोस्तों स्क्राब करने के बाद आपको लाइट मोईस्टराइजर एपलाई करना है बात करे इस प्रोडक्ट की तो ये मुझे बहुत पसंद आई इसके वालनट एक्सफोलिटर बीड्स आपके स्किन को स्मूथ एंड क्लीन बनाता है और आपके स्किन से डार्ट, इम्पुरिटीज एंड ओयल को क्लीन अंड क्लियर करता है एंड ये यूज होने के बाद फेस पे ओयली कास्ट नहीं छोडता है इन दा सेम टाइम स्किन को ड्राई भी नहीं करता है सामर एंड मॉंसून में यूज करने के लिए बेस्ट स्क्राब है इसके अंदर ओरिंज जेल है जो स्किन से टैन रिमूफ करता है स्किन को निखरता है ये प्रोड़क्ट कारेंटली नायका एंड लैक में आउटलेट में अवेलेबिल है आप चाहो तो खुद के लिए इस प्रोड़क्ट को पर्चेस कर सकते हैं तो फ्रेंड्स ये था मेरा आजका रिव्यू वीडियो अगर मेरी ये रिव्यू आप लोगों को पसंद आई तो लाइक शेयर एंड अच्छे अच्छे कॉमेंट्स जरूर किजिए और मेरी चैनल ब्यूटी आइस रेश्मी को सब्सक्राइब करना ना भूले सु मिलते हैं अगले वीडियो में